बूर्णिंग गईज, I am Sandeep Kumar Reddy from Ingenious Competitive Training Academy आज हम लोग डिसकस करेंगे आमिक एडिट कॉलेज के संबन्दित पेपर 2 CGAT यानि Current and General Awareness Test अलड़े हमने 117 के जो की February और 7 में August के दोनों पेपर हमने डिसकस किया है 116 और 117 आप जाके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं अगर आपको Question Papers और Solved Papers साथ साथ Content पूरा Material अगर आपको चाहिए आपको खिल मिला के 5000 रुपय लगेगा क्यों लगेगा कैसा लगेगा आप मुझे Comment करके बता सकते हैं आप मुझे फोन कर सकते हैं इस मबाइल नंबर पे 7666-730-252 क्योंकि मैं पिक्चराइजड जो भी Explanation मैं देता हूँ और किताब देता हूँ Colorful अगर चाहिए तो आप ले सकते हैं चलिए इनके अंदर क्या-क्या सवाल दिये गया है बराक जो मैसाइल होता है इसके बारे में पूछा गया है आप मुझे Comment section में बताएंगे यह जो बराक मैसाइल है यह कौन सा देश से टैप होके हमने लिया है जिसे ब्रमहोस सभी जानते हैं इसराइल से हमनों लिया है ठीक उसी तरह बराक जो मैसाइल है यह हम लोग कहां से लिया गया है अब यहाँ देखा जाए जो ब्रिज ब्रह्मपुत्रा नदी के उपर जो बनाया हुआ है उस ब्रिज का नाम जो है सराइगाट ब्रिज और इसी ब्रह्मवुत्रा नदी को तिबत में सांक्पो के नाबे बुलाए जाते हैं और यहां कारगल की बात कर रहा है जिसे कि जमोन कैश्मीर में हम लोग देख सकते हो सियाचन ग्लेशेर है जहां आइस्ट वार फिल्ड कह सकते हैं स्वच जो के स्वचता यानि क्लीनेस के लिए सिटीज और विल्ड को जो दिया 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 जाता है वो है निर्मल पुरस्कार बहुत ही इंपोर्टेंट है दस्तो इस तरह का जो भी स्कीम से अवर्ड से आपसे पूछा जाएगा common application of Doppler effect जो Doppler effect होता है वो sound के related होता है आपने सुना होगा अगर एक train दूर से अगर पास आ रहा है तो उसका क्या आवाज बढ़ता रहता है और वो Doppler effect के उपर ही काम करता है जो की radar radio action detection and ranging होता है यह जो radar है surveillance आप जहाजों के ओपर जो radar लगा हुआ रहता है वो पूरा का पूरा surveillance कोई भी जहाज की या कोई भी वस्तु की location आराम से हम लोग identify कर शकते हैं अब camera को खोज करने वाला Lewis Lee Prince है दोस्तों यह जो biomedical engineering जो कह रहा है यह normally stunt होती है अपनी जो heart के अंदर जो भी cholesterol बढ़ जाता है heart attack यानि cardiac arrest आपको face करना पड़ता है उसको in order to save from that आपको इस biomedical engineering का जो stunt है वो लगा हुआ रहता है यहाँ पे television को कोज करने वाला jailbird है दोस्तों आप जानते हैं आजकल LED और LCD आ चुके हैं HTTP यानि hypertext transfer protocol होता है और HTTPS क्या होता है यहाँ पे secure होता है दोस्तों hypertext transfer protocol secure यह abbreviation पूछा गया है अब बात आता है दोस्तों second lieutenant आरुन खेतरपाल यह 1971 में इनको परमवीर चक्र दिया गया है एक war हुई थी 1971 में उस war का नाम आप मुझे बताएंगे या यह इंडो चेना के बीच में हुआ था इंडो पाकिस्तान के बीच में हुआ था आप मुझे comment section में बताएंगे उस war का नाम क्या है बैटल आफ बसंतर इस war के टाइम पे lieutenant आरुन केतरपाल को जो second lieutenant और इनको दिया गया है परमवीर चक्र अब बात आता है दोस्तों अलग-अलग war है दोस्तों लांगी वाला है सारा गरी है इस तरह का आपको war याद रखना बहुत ही जरूरी है आप मुझे comment section में बता सकते हैं यह लांगी वाला war क्या है और साथ में सारा गरी war क्या है अब बात आता है दोस्तों मुंबई चत्रपजी शिवाजी टर्मिनस को आज के टैम पे शिवाजी टर्मिनस कहने के बजाए शिवाजी महराज करके यहां पे नाम बदल रिया गया है इनसे पहले इस airport का जो नाम था Victoria टर्मिनस थी दोस्तों नाइंत ब्रिक्स सम्मित जो है तीन से लेके 5 सटमबर के बीच में जो हुआ था ब्रिक्स सम्मित के रिलेटेड सवाल था अब मुझे बताएंगे कि जो ब्रिक्स जो ब्राजिल, रइश्या, इंडिया, चैना, सौथ आफरिका ये जो सम्मित है आज के टाइम पे कितना हुआ कहां पर हुआ है यहां पर उस टाइम पर ग्जामिन में हुआ था केप टाउन सौथ आफरिका की कैपिटल है दोस्तों काटमंडू नेपाल की कैपिटल है दोस्तों अब बात आता है दोस्तों न्यू अटोनी जनरल ऑफ इंडिया जो की मिस्टर मुकुल रोहाद घी अभी सबी जानते हैं आटोनी जनरल बदलते रहते हैं आज की टाइम पर के के वेन गोपाल है दोस्तों जो कि आपको पता होना जरूरी है इन विच डिड़ रूल एसे कौन से स्टेट में जहां नो हैलमेट अगर हैलमेट नहीं है पेट्रोल नहीं मिलेगा टू विलर्स राइड पर फिजिकल एक्टिविटी आन 11 अक्टोबर 2017 उस टाइम पर जो गुडविल अम्बैजडर थे हो वो मिलका सिंग थे दोस्तों बाकी उसे इन बोल्ड 9.58 सेकंड 100 मेटर रनिंग किया इन्होंने कार लूइस भी अमरिका का कह सकते हो धारा सिंग तो एक पहलवान है अब ब यहां जितने भी दिया गया है GST बिल जो पास करने वाली जो लास्ट स्टेट है वो है जम्मो कैश्मेर क्योंकि स्पेशल पवर स्पेशल स्टेटस था जिनकी वज़े से GST उन्होंने लेट पास किया है आफ्टर अप्रोवल फ्रम गवर्नमेंट अफ इंडिया विच तो इंडियन सिटीज अर प्रोपोस्ट तो बी कंसर्ट बाइद बुलेट ट्रेइन कमिंग टू इंडिया यहां पर जो बुलेट ट्रेइन है जो जैपनीस से हम लोग लिया ग दोस्तों पर आहमदाबाद से यहां पर बुलेट ट्रेइन स्टार्ट किया जाएंगया वेर वाज दा इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्ण स्वारी यहां पर विन वाज होना चाहिए इंडियन नेशनल कांग्रेस जो 28 दिसंबर 1885 को इसको फॉर्मेशन किया है जगह का नाम अगर देखा जाए मुंबई में में गोकुल्दास तेजपाल सांस्क्रिट कॉलेज में जहां मुंबई में आप देख सकते हो 72 डेलिगेट अटेंड किये थे तब जाके इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ है 1885 में नेशनल हाईवे जो की दो नेशनल हाईवे नमबर टू अगर वन की बात करें अम रिटस्ट से लेके डेली उसके बाद दो की बात करें डेली से कोलकता फिर डेली टू त्री जो है मुंबई चार मुंबई टू चन्नाई पांच चन्नाई टू कोलकता ये 1,2,3,4,5 आइवेस है जो की गोल्डन पिरमिड जो की 2,3,4,5 है दोस्तों गोल्डन कौार्ड लेटरल भी कहते हैं अटल बिहारी वाज़ पे के टाइम पे उसको लागू किया गया है पूछा गया है निफी जपा जो आज की टाइम पे कैपिटल है दोस्तों बाकी टंगून यंगून सभी जानते ही है एक लोग सभा से अगर नॉमिनेट होता है उसको 25 साल काफी है अगर वो राज़े सभा से नॉमिनेट होता है तो 30 साल की जरुवत होता है पर आज की टाइम पे 25 साल में कोई भी प्राइम मिनिस्टर बना नहीं अब बात आता है दोस्तों 18 साल में लड़कियों को शादी करने का हक है 18 साल में लड़के को ओठक मिल जाता है और 7 में 21 साल में शादी करने का एलिजबिलिटी है पंचायत एलेक्षन लड़ने के लिए भी है 25 साल की उमर में अगर देखा जाए यहाँ पे याद करने वाली लोग सबें मेंबर बन सकता है अब बात आता है दोस्तों Powers of the President यहाँ जो Powers है प्रेजिडेंट का Legislative होता है, Executive होता है, Judicial यह तीनों होता है दोस्तों अलग-अलग और Emergency Powers आप जानते ही है Article 352 चिली का Capital के बारे में पूछा जा रहा है Santiago है दोस्तों अलग-अलग Capitals आपको पता होना ज़रूरी है Cape Town, South Africa और Australia का Canberra Australia का Vienna इस तरह का अलग-अलग Capitals आपको पता होना ज़रूरी है Official Language The State of Nagaland पूछा जा रहा है अंग्रेजी है दोस्तों Nagaland के Official Language बोलचाल Language क्या है National Language of India हिंदी है दोस्तों Longest Lake जो कि इंडिया में चिलका लेक कह सकते हैं बाकी उलार सभी जानते हैं उलार लेक और यह जो है जम्मू कैश्मीर में देख सकते हो सामबार राजस्तान में हैं आप मुझे Comment section में बताएंगे वेमबनाड किदर है Which place on earth receives maximum rainfall जो कि मेघालेया के अंदर मास सिंड्रम जगा है जहां सबसे ज़्यादा rainfall होता है दूसरा जगा पे चीरा पुंजी है दोस्तों डौंग अरुनाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्योदाई वहीं होता है कच जो कि आप गुजरात में देख सकते हो एक डिस्टिक्ट है बस्टार उत्राखंड के अंदर एक डिस्टिक्ट है दोस्तों अब बात आता है बस्टार डिस्टिक्ट किदर है आप मुझे comment section में बताएगा Which state in India has the second largest literacy rate सबसे ज़्यादा literacy rate नागा लेंड में है वहीं पे हॉर्ण बिल फेस्टिवल भी celebrate किया जाता है जहां पे अंग्रेजी official language है और यहां पे सबसे ज़्यादा हम लोग केरल में देख सकते हो उसके बाद नागा लेंड है दोस्तों बाकी मिजोराम की capital आईजवाल त्रिपुरा अगरतला पंजाब चंडीगर है दोस्तों अब बाद आता है दोस्तों वेर इन इंडिया डू यू हाव दा एरपोर्ट फुली फंक्शनल अन सोलार पवर ऐसी कौन सी जगा है जहां पे एरपोर्ट जो है सोलार बेजड है पूरा का पूरा फंक्शनल है दोस्तों कुछी इंटरनेशनल एरपोर्ट बाकी बेंगलूर में केंपे गोडा इंटरनेशनल एरपोर्ट और बाकी आईदराबाद के अंदर राजीव गांदी है कोजिकोड यानि कैलिकट को कहते हैं जो की केरल में है दोस्तों चिकन गुनिया होने के लिए मैं रीजं क्या है आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएंगे चूहों से हम लोग पलेग फैलता है और पोलेंस और वाइरस या चिकेंस इन्या याँ यहाँ से किन में से चिकन गुनिया फैलता है आप मुझे comment section में बता सकते हैं इंसुलिन क्या होता है एक ऐसा medication है दोस्तों for diabetes के लिए हम लोग सभी शुगर जिनका हो जाता है वो insulin injection पेट पर ऐसे ले लेते हैं तो यहां पर जो medication diabetes के लिए जिनकी sugar level बढ़ गया उनको यह insulin की जरुरत होता है जो की pancreas काम करना बंद कर देगा who was the first test cricket captain of India seeker नाइडू जो की बहुत ही important है दोस्तों यहां पर पहला जो test cricket captain कह सकते हैं अलग-अलग लोग हैं जो आपको पता होना जरूरी है और नाइडू जो है test cricket का captain है दोस्तों अगला देखेगा which country will be hosting the next FIFA World Cup 2018 उस टाइम पर 2008 का रश्या है दोस्तों अगला जो वर्ल्ड कप होगी वह अभी जो 2022 में होगा कतार हाइस्ट करेगा दोस्तों इस तरह का अलग-अलग चीज़े आपको पता होना जरूरी है ए म्यूजियम इन हानर आफ लेट प्रेजिडेंट डाक्टर एपीज अब्दुल कलाम 2017 में हानरबल प्राइम मिनिस्टर जो भी था उस टाइम पे इन्होंने इनागरेट किया है ये जगह आप देख सकते हो चन्ने में बहुत ही इंपोर्टेंट है दो किया है अरड़न किसने टरैंसलेट किया है महाभारता किसने ट्रैंसलेट किया है कंट्रोलर दर जनरल्क जो टन्यूर वह चसाल के लिए होता है दोस्तों ये और इनको नॉमिनेट किया जाता है प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया ऍ। प्रपोजल तो चेंज दा पिरियाडिकली अफ फिस्कल या फिनाशल येर इन इंडिया दा प्रपोजड पीरिड क्या होगा जैनवरी से लेके डिसमबर तक आप देख सकते हो फिनाशल येर पर नॉर्मली जो फिनाशल येर इंडिंग का जो होता है वो हम लोग 31 मार्च बाक नहीं देख सकते हो इस तरह का कन्वर्जन आपको देखने को मिलेगा सब्लीमेशन प्रॉसस होता है बागे प्रेसिपिटेशन सीधा गयास से सीधा लिक्विड देखने को मिलेगा जो की रही नहीं अगला देखिए एक किसम का कंडिन सेशन भी कह सकते हैं फ्रीजिंग तो स्पेइन में होता है दोस्तों वहीं पर बुल फाइटिंग भी देखने को मिलेगा साइलेंट वाली प्रॉजेक्ट यह आप किरल में साइलेंट वाली देख सकते हो करनाटक उतरांचल गुजराथ गुजराथ गिर नेशनल पार्क के लिए फेमस है करनाटक में क्या है कौन तो किसें का फास्टेट से जो रोशनि आता है वो इक किसांट का फास्टेस्ट मोडक होने का बाकी सभी जानते है कंड्डप्शन क्या होता वाक कि गौडम स्माल तिंग जो है एक किताब को लिखने वारा आरुंदती रहा है दोस्तों एपी जा अब्दुल कलाम सभी जानते हैं यह अब्दुल कलाम जी जो है आज की टाइम पे अब्दुल कलाम जो है उन्ही रहा इग्नेटेड माइंड्स साथ में इंडिया विजन 2020 विंग साफ फा जिसको हम एस्ट्री कहते हैं जो कि सभी जानते है नर्मदा जो रिवर है वो अरेबियन सी में एस्ट्री फार्म करता है तो उस नर्मदा जो रिवर है वो सीधा जाके अरेवे में मिल जाता है एक किसम का एस्ट्री फार्म होता है दोस्तों अब बात आता है दोस्तों जाइ के नाम पर जाना जाते हैं अलग-अलग exercises हैं इंद्रा युद्ध अभ्या सूर्य किरन किसके लिए आप मुझे comment section में बता सकते हैं इस तरह के military exercise आपको पता होना बहुत अनिवार है what was the first living object that was launched into space सबसे पहले Apollo 2 एक ऐसा एक monkey था जो जाने वाली उसके बाद कुत्ते को युद्राइविका यानि लाइका को बेजा गया है जिनको अब आस्टोनाट डॉग के नाम पर जाना जाते हैं चुहों को laboratory में यूज किया जाते हैं अभी तक गगनियान स्टार्ट हुआ नहीं जिनमें इंडियन्स जाएंगे व्यो मित्रा उनसे पहले जाएगी जोकी humanoid है दोस्तों वो उसके बाद success होगा then only गगनियान बेजा जाएगा deficiency of vitamin K जोकी blood coagulation में काफी help करता है scurvy vitamin C की कमी के वज़े से nightblendness retinol E की कमी के वज़े से ताहिराडिजम हम लोग जानते हैं नमक की वज़े से iodine उस्ताद अल्ला रखा खान तबला प्लेयर है दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आपको पता होना ज़रूरी है अल्ला रखा कान जाकिर हुसेन ये लोग तबला प्लेयर्स है बागी अरिप्रशाद 84 या flutist और pianist अलग-अलग लोग आपको पता होना ज़रूरी है सरोध अमजाद अली खान, शहनाए बिस्मिल्ला खान Headquarters of International Court of Justice जो की हैईग में देख सकते हो दोस्तों New York के अंदर United Nations Organization के headquarters है Washington DC के अंदर World Bank देख सकते हो दोस्तों अब जनीवा में क्या है आप मुझे Comment section में बात कर सकते हैं मुहिनी अट्टम जो की केरल में काफी important dance है दोस्तों साथ-साथ यहाँ पर कतककली भी famous है और आप मुझे Comment section में बताएंगे वहाँ पर जो fighting होती है और fighting वाली उसको क्या कहते है केरल में जो की एक art है दोस्तों, art form है वाकिया साम में जानते हो भी हू, dance करनाटक में कूचिपुडी बरतनाट्यम जो की करनाटक में दोस्तों कूचिपुडी आंद्रप्रदेश इस तरह का आप देख सकते हो अलग-अलग देख ली जीगा, बहुत ही important है dance, बरतनाट्यम, तमिल नाडू, करनाटक में क्या है एक्षगाना, यह सब चीज़े आप देख सकते हैं यहाँ पे देखने वाली चीज़ यह की कोड नेम फर अटामिक बाम जो भी ड्रॉप किया गया था जपान सिटी में, जो की हिरोशिमा में ड्रॉप किया था 6 अगस्ट 1945 को, यहाँ पे वल्ड वार 2 के दोरान, जो की आप लोग सबसे पहला जो बोईंग B-29 सूपर फोर्ट यहाँ से इस बोईंग B-29 से ड्रॉप किया गया था जिसको हम कहते हैं लिटिल बॉइ, फैट बॉइ जो की 9 अगस्ट को ड्रॉप किया गया था, अब बात आता है दोस्तों, how many stars are present in the national flag of the United States of America, खुल मिला का 50 होते हैं क्योंकि 50 state deal करता है दोस्तों, with which of the following countries does India share the longest land boundary, याद करने वाली चीज बांगलादेश के साथ यहाँ पे longest land boundary share करती है दोस्तों, इंडिया, अगला देखिए, festival of the following was banned by the Supreme Court for cruelty to animals in India, जली कर्टू, जहाँ Supreme Court ने बैन किया था, क्योंकि उसको control करना पड़ता था, इस तरह का bullfighting आप देख सकते हो, Spain के अंदर भी, Indian Naval Academy कहां पर हैं, इजी मला में हैं, Air Force Academy आप देख सकते हो, दुन्डिगल जो की अजरवाद में हैं, और साथ में Officers Training Academy चन्ने में हैं दोस्तों, अलग-अलग जगा आपको पता होना जरूरी है, इस तरह का कोई भी नेशनल फिल्म रिलेटेड कोई न कोई सवाल पूछा जाएगा, करेंट रिलेटेड आप याद रखियेगा, विचा तो फॉरंग डिसेज यूज्वली स्प्रेड तुरू मिल्क, दूद से डैक्तिरिया फेलता है दोस्तों, तायराइड आडम सापी ला जाता है, गाइटर, प्लेग चूहों से आता है, पॉल्यो मिलिटर्स सभी जानते हैं, लिम्स अफेक्ट करता है, रैंट जो की करेंसी सवताफिका है दोस्तों, यमिन यहाँ पे दिखने वाली चीज, इजिप्ट की करेंसी, जो की आपको इजिप्ट की कैपिटल कहे रहे हैं दोस्तों, अलग-अलग जगह की आप करेंसी रखियेगा, पता होना ज़रूरी है, आर्टिकल 356 क्या स्टेट क से तहत लागू कर सकते हैं, स्पेशल स्टेटस अब जम्मो और कैश्मिर 370 है दोस्तों, आपरेशन फ्लर्ड लांजड इन येर 1970, नैशनल डायरी डेवलप्मेंट बोर्ड जो की दूद के रिलेटेड होता दोस्तों, इंक्रीजिंग मिल्क प्रोड़क्शन, वाइट कहते हैं, इंडिया जो है सबसे पहला पोजिशन है आज की टाइम पे, सबसे ज़्यादा मिल्क उतर प्रदेश में प्रोड्यूस किया जाता है, वेट की जो डेफिनेशन है, मास इंटू ग्राविटी, एम जी कह सकते हैं दोस्तों, प्रोड़क्ट है, मस्कट पूछा जार जापनीज का मेरा थोवा कह सकते हैं, मस्कट यानि खिलोना होता है जो की शेप, पी एसल वी पोलर सैटलेट लांजिंग वेहिकल, सी 37, जिनको लांच किया गया है, स्री हरेकोटा स्टेंटर से, तकरिबन एक सो चार कह सकते हैं, एक सो चार सैटलेट को मतलब यहां पे लां होता है, हाल मार्क होता है, अलग-अलग, which of this stealth aircraft is very very difficult to detect by radar, जो कि यहां पे B-52 strat fortress है, जो radar से भी पता नहीं चल पाता, जुसको हम stealth technology कहते हैं, दोस्तों, इस तरह कर जहाज भी बना हुआ रहा था आज की टैम प, जहाज यानि ships, which are the following medium would given maximum bandwidth, यहां पे maximum bandwidth, यहां पे maximum bandwidth आपको देखने को मिलेगा, optical fiber cables के अंदर, जिनके अंदर total internal reflection यानि TIR देखने को मिलता है, अगला who is known as Bismarck of India सरदार वालवाय पटेल है दोस्तों, जिनको हम Iron Man of India के नापे जाना जाते हैं, father of nation महात्मा गांधी को कहते हैं, नेता जी सुबाश चंद्रबोस, forward block जिन्होंने start-up किय था, अजाद हिंद फॉज, लोकमा ने बाल गंगा दरते लग, बाल कहते हैं, दोस्तों, विपिन रावत, UYSM, AVSM, YSM, SM, VSM, ये जो है, 27th Chief of, यहाँ पे Army Staff कह सकते हैं, लेकिन, आज के टाइम पे वो CDS है, दोस्तों, Chief of Integrated Defense Staff, National Flag Code of India के तहत, 2002, जो भी National Code दिया गया है, Flag Code, and Death of Chief Justice of India, National Flag of India will be flown Half-Mast Nationwide, Suddenly अगर Chief Justice of India की Death हो जाता है, National Flag को Half-Mast Fly किया जाएगा, Nationwide कह सकते हैं, What is the height of Burj Khalifa, जो की tallest building है दोस्तों, वर्ल्ड में, 828 meters height आप देख सकते हो, Burj Khalifa कहाँ पर है, आप मुझे comment section में बता सकते हैं, GST जो की आप मुझे comment section में बता सकते हैं, यह जो slab है, 5%, 12%, 18%, 24%, इस तरह का अलग-अलग slab डला गया है, Microwave Oven जो होता है, Graham Bell, जो की Thomas Alva, Edison Bell, Graham Bell यानी टेलिफोन है दोस्तों, Microwave Oven को Percy Spencer है, Michael Faraday Electric Field, Henry Heads, Frequency कह सकते हैं, पहला एंडोजोल अथलेट, from independent India to win the medal at the Olympics, जो की अभिनो बिंदरा है दोस्तों, जिनको gold 10-meter air pistol में दिया गया, उससे पहले, राजवरदन सिंग राथोड, स्विल्वर मिला है, विच इंडियन आर्टिस्ट, वाज रिकर्गनाइज़ फर रेजिस्ट्रिंग, इन 2011 Guinness Book of World Record, फर मोर दैन 11,000 रिकॉर्डिंग्स, आशा बोसले, जो की लताम अंगेशकर की सिस्टर है दोस्तों, 11,000 रिकॉर्डिंग से ज़्यादा, इन्होंने रिकॉर्डिंग किया है, अब बात आता है दोस्तों, सिंगरेनी कोल फिल्ड, ये कहां पर देखने को मिलेगा, गोदावरी वैली में देखने को मिलेगा, सिंगरेनी गोल फिल्ड, अब बात आता है World Health Day जो की 7 April को celebrate किया जाता है एक में को Labor Day मनाय जाता है India's Research Station at the North Pole जो की हिमाद्री है दोस्तो और आपको पता होना जरूरी है दक्षिन गंगोत्री जो की अंटार्क्टिक में एक ऐसा एक स्टेशन है माइत्री भी वहाँ पर देख सकते हो अब बात आता है गंगोत्री की जो की गंगोग ग्लेशर जहां से गंगा औरजिनेट होता है विचा तो following would be a networking solution in a single building बिल्डिंग की बात कर रहा है तो land है दोस्तो campus की बात करेगा can है दोस्तो man यानि metropolitan cities जो की मुंबई, डेली इस तरह का वैन यानि global wise होता है दोस्तो father of wire veda हम लोग चरका को कहते हैं आर्य बट्टा zero खोज करने वाला कालिदासा सभी जानते हैं अलग-अलग writers का आपको पता होना जरूरी है इंडियन army carried out a military exercise जो की मंगोलिन आर्मी के साथ 2017 में उसका नाम बताया है पूछा जा रहे nomadic elephant बहुत ही important है दोस्तो मंगोलियन army के साथ इंडियन army nomadic elephant exercise किया था दोस्तो अब बात आता है दोस्तो union cabinet approved creation of NTA as an autonomous and self sustainable organization 11 November 2017 में NTA का मतलब होता है National Testing Agency ये आपका abbreviation पूछा गया है what did Sir Alfred Noble जिन्होंने कोज किया था accidentally उनको पता ही नहीं था कि उसने dynamite की कोज किया उसने जो काफी बड़ी blast हो चुका है उनको लगा कि ये अच्छा काम के लिए इस्तमाल करेंगे उनको बाद में पस्तावा हुआ कि ये लोग गलत काम के लिए इस्तमाल कर रहे हैं और ये जो भी price money दिया गया था उस price money से सभी लोगों को noble price छे फिल्ड में दिया जाता है छे फिल्ड आप मुझे comment section में बताईए हमने आलड़ी discuss किया है United Nations Charter जो के sign किया गया 1945 जून 26 तारीक को उसी साल आप जानते हैं United Nations Organization भी set up किया गया था what is the name of the instrument measuring the wind speed जो के animometer होता है दोस्तो सिस्मो मेटर जो की earthquake measure करने के लिए windmill जो की electricity generate करने के लिए mangliaan जो है स्रीहरे कोटा launching station से थोड़ा गया है सबसे पहले 5 November 2013 को PSLV polar satellite launching vehicle C25 से launch किया गया है दोस्तो चंदरयान 1B, 2B World Health Organization जो की 2017 में उनका जो team था team हर एक साल में एक एक team होता है depression नहीं कह सकते हैं दोस्तो हर साल में अपना team अलग बदलता रहता है यहाँ पे चहिना जो है Association of Southie Station Nations का member नहीं है बाकिया आप देख सकते हो Laos, Cambodia, Philippines member हाई geostationary satellite revolve from west to east जिसे की हम लोग सभी जानते है सूरज east to west देगे को मिलता है क्योंकि हमारा जो दर्ती है वो west to east गुमता है जब दर्ती west to east गुमता है जो geostationary जो satellite है वो भी revolve करता है west to east क्योंकि नहीं तो stationery नहीं रह पाएगा main protocol जो कि internet में यूज़ होता है TCP और IP transfer control protocol internet protocol होता है दोस्तो यह आज की time पे use किया जाता है OROP यानि एक pension होता है दोस्तो same rank same pension for same length of service irrespective of data of retirement यह एक आपको पता होना जरूरी है यहाँ पे OROP जो implement किया गया था same rank same pension for the same length of service irrespective of data of retirement जबी भी हो अब बात आता है दोस्तो sixth pay commission जो 2006 में approve किया गया है उस time पे कौन setup किया गया था justice being स्री कृष्णा स्री कृष्णा के अंडर में 2006 में setup किया गया था इस तरक जो pay commissions है आपको देखने को मिलेगा आप मुझे comment section में बताएंगे अगला pay commission कब लागू होने वाला है world peace day जो कि celebrate किया जाता है UN member states 21 September को celebrate किया जाता है दोस्तो United Nations की how many member state है आज की time पे 193 members कह सकते है 24 October 1945 को इसको establish किया गया था National Stock Exchange जो कि डिली में है आज की time पे उसको sensex के नाम पे बुला जाता है जो कि इंडिया में NSE भी डिली में है और साथ में BSE Bombay Stock Exchange Mumbai में है दोस्तो दलाल स्ट्रीट में Highly's comment जो है Hockey Player है दोस्तो जिनको हम Wizard of Hockey के नाम बे जाना जाते है और ये अपने लिए Gold भी लाया गया है Olympics में काईगा जो Power Plant है Nuclear Power Plant है करनाटक में देख सकते हो ये Electricity Production के लिए आपको देखने को मिलेगा ये Nuclear Power Plant है दोस्तो Hydro यानी पानी Next जो है Titan अगर Amlai नीपा नगर ये सब जो है Paper Industry के लिए काफी फेमास है दोस्तो जहां Paper की Production होता है दोस्तो Total Dissolved Solids से होता है TDS can be reduced by the following methods Reverse Osmosis होता है जिनमें Total Dissolved Solids को कम किया जा सकते है Reverse Osmosis से अब बात आता है Google एक Multinational Internet Services है दोस्तो This product related to the company was founded by the 1998 जो की Larry Page और Sergei Brin ये दोनों ने Google की जो की formation किया दोस्तो Internet Service 1998 में The logo जो की Marrior Brand Name आदार जिनको launch करने वाला Nandan Nilkarani आप सभी ध्यानते होंगे आदार जो card का जो logo है वो Nandan Nilkarani ने launch किया है लोगो आप बात करते हैं आकाश surface to air missile है दोस्तो अगर air to air missile की बात करें अस्तरा है दोस्तो इस तरह का आकाश surface to air missile DRDO ने इसको बनाया है दोस्तो जैलेन वाला बाग 19-19 13 April को इसको बनाया गया है जैलेन वाला बाग ये ऐसा कांड हुआ है आप साइफित दिन किछलू जो की उस टाइम पे arrest हुए थे जैलेन वाला बाग जो की वहाँ पे पंजाब के अंदर आप देख सकते हो वहाँ पे काफी अमरिट सर में इस तरह प्राबलम हो गया था और वहाँ पे सीधा सभी के उपर firing किया गया था बाद में उदम सिंग जाके वह जनरल डायर को मार दिया था कैकस्टन हाल इंग्लैंड में तो इस तरह का revenge लिया गया है उदम सिंग और काफी लोगों की death हो गई थी 13 April को बैसा की festival भी मना जाते हैं तो आप इस तरह का जलेन वाला बाग जब हाजसा हुआ था वांटर कमिशन को establish किया गया था ताकि क्या reason है उसको solve करने के लिए इवन रभिदना ठागूर अपना जो अवार्ड है उस अवार्ड को भी उसने नाइट हूड अवार्ड को तरसकार किया है Battle of हाइफा वास फॉट on 23rd September 1918 which is presently located in इसराइल यहाँ पर जो इद्द लड़ी गई थी 1918 में हाइफा यह जगह आप कहां दे सकते हो इसराइल में क्योटो प्रोटकाल जो कि वर्ल्ड क्लामेट चेंज होता है ozone layer खम हो जाता रहा because of chlorofluorocarbons बढ़ने के वज़े से क्लामेटिक चेंज क्योटो प्रोटकाल कह सकते हैं दोस्तो जीत ताइल was shortlisted for Booker Prize उस टाइम पे नार्को पोलिस एक किताब उन्होंने लिखा था जिसके वज़े से Booker Prize highest award होता है जो दिया गया था Supreme Commander of Armed Forces President of India को कहते हैं दोस्तो बागे CDS आज के टाइम पे जनल विपिन रावत है पहला सिटिजन जो है प्रेजिडेंट को कहते हैं Belgium की capital Brazil Belgium को cockpit of Europe के नाम पे जाना जाते हैं आप मुझे comment section बताएंगे बुड़ापेस्ट किसकी capital है which is the best indicator of economic development of a country जो की per capita income कहते हैं दोस्तो best indicator of economic development of this country per capita income के उपर निर्बर करता है Celsius और foreign heat का जो temperature है सबसे equal minus 40 में देखने को मिलेगा क्योंकि C minus 0 by 100 is equal to F minus 32 by 180 इनमें अपले करेंगे C का value अगर minus 40 है तो FB minus 40 आ जाएगा which are the following planets of the solar system has the longest day Venus है दोस्तो longest day देख सकते हो what is a baking soda sodium bicarbonate को कहते हैं caustic soda sodium hydroxide को कहते हैं sodium chloride यानि नम्म को है दोस्तो इस तरह का आपको पड़ता होना चाहिए potassium chloride यानि KCl potassium bicarbonate यानि KHCO3 ohms law जो है V is equal to IR आप कहा सकते हैं यहाँ पे इस तरह का law आप देख सकते हो Vikram Sage जो है famous writer है दोस्तो और काफी लोग आपको पता होना ज़रूरी writer, cartoonist, painter इस तरह का आपको पता होना अनिवार यह है Army day 15 जनवरी को मनाय जाता है हर साल General came करियपा take over किया था सबसे पहला इंडियनामी chief है दोस्तो जो की take over करने वाला और साथ में Army day इनी के take over के बाद ही celebrate करने लगें बाकी आप जानते हैं मानेक्षा किसके लिए famous है field marshal पहल एक ऐसा scheme है जो की direct transfer of LPG subsidy कह सकते हो और लड़की की पढ़ाई के लिए जो की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कह सकते हैं excessive drinking of alcohol में damage जो की liver है दोस्तो ज्यादा alcohol पीने से liver cirrhosis बीमारी हो जाता है kidney stones, oxalic crystals tomato, pollak ज्यादा खाने से kidney stones हो जाता है lung disorders acute bronchitis asthma, TB करोना, जो भी करोना कोविड है, lung का related है cardiac arrest, जो की heart cholesterol बढ़ जाता है problem होता है दोस्तो which one of this is an air to air missile, आस्तरा है दोस्तो आपको पता होना जरूरी है बाकि आप अगनी 1, 2, 3, 4, 5 अलग-अलग range आ चुके है जवलपूर जो है मज्य प्रदेश में है नर्मदान अधी के तटपर देख सकते हो अलग-अलग river respective location of the cities इस भी आप देखना बहुत जरूरी है दोस्तो टाब वैक्सिन जो है टाइफाइड के लिए काफी फेमस है वाइडल टेस्ट करके टाइफाइड है की नहीं पता चल जाएगा टाब वैक्सिन देना पड़ता है रभीस हाइड्रोफोबिया कहते हैं कुता काटने के बज़े से कलराव अब्रियो कलराव के बज़े से होता पोलियो लिम्स अफेक्ट करता है दोस्तो वो इस फर्स्ट नान इंडियन टो विन भारत रतना खान अब्दुल कफर कान है दोस्तो जो की नान इंडियन है पाकिस्तानी है जिनको I.S. Civilian Award दिया गया Nelson Mandela सभी जानते हैं जो की Apartheid Racial Discrimination जो की African President भी रह चुके हैं 18-19 साल जेल में रखके बाहर आने के बाद ये President भी टेक ओर किया Martin Luther King अच्छा motivational speaker है दोस्तों, यंग उमर में मर गया और Yasser Arafat Al-Fateh सभी जानते हैं Which device is used to store and charge, capacitor को use किया जाता है charge को store करने के लिए बहुत ही important है दोस्तों Octal number जो है Is a positional system with weights from 0 to 7 ये एक number है दोस्तों 0 to 7 जेले के 7 तक Octal number आप देख सकते हो Nightingale of India Sarojini United को कहते हैं 1961 में United Province के governor बनी है इन्होंने Broken Wing किताब लिखा है और साथ में यहाँ पे Aasha Bosley और Lata Mangeshkar Indra Gandhi अलग-अलग लोग-अलग रोल है दोस्तों सबसे पहले बारत रतना अवरतों में Indra Gandhi को दिया गया है Aasha Bosley लता Mangeshkar singers है दोस्तों दोनों sisters है Meloded Queen कहते हैं Lata Mangeshkar को Armored Forces Flag Day कब मनाय जाता हैं 7 December को Armored Forces Flag Day मनाय जाते हैं बहुत ही important है दोस्तों क्योंकि जितने भी शहीद हुए उनके Fund में फ्लाग को पैसा देना पड़ता है करिद के Mission Indra Dhanush जो की related to Child Vaccination कह सकते हैं दोस्तों ये Indra Dhanush में सभी बच्चों को Vaccination करवाना है Bitcoin जो है एक किसम का नाजा ने लांच किया है किसलिए Mercury के बारे में पढ़ने के लिए तड़ोबा National Park ये आप देख सकते हो महाराश्ट्र में हैं दोस्तों तड़ोबा National Park Oval Office कहां पर है The Office of the President of the USA को हम लोग Oval Office के नाम पर जाना जाते हैं और बहुत ही इंपोर्टेंट वाइट भी कह सकते हैं जहां पर President रहता है दोस्तों अगला देखें बहुत ही इंपोर्टेंट है Asexual transmitted bacterial disease एक किसम का सिफिलिस कह सकते हैं दोस्तों AIDS virus से होता Human Immunovirus इस तरह का आपको पता होना जरूरी है Dactylogram जो की Assembly language जो Programming में यूज किया जाता है ASC2 code है दोस्तों जो आपको पता होना जरूरी है BrahMhose मैंने बताया था SuperSolic cruise missile है दोस्तों यह जो BrahMhose है Israel से मदद से हमने इसको बनाय गया है What is the name of the short range Surface to Surface ballistic missile Tested successfully by Pakistan 2017 में नाजिर एक ऐसा एक missile उन्होंने Test fire किया है दोस्तों Objective of One Bandu Kalyyan Yojna जो के welfare of tribal के लिए ये One Bandu Kalyyan Yojna Startup किये थे दोस्तों Fiscal policy in India में अगर देखा जाए Formulate करने वाला Ministry of Finance है दोस्तों जो कि इसका पूरा look after करता है Reserve Bank of India Bankers Bank कहते हैं Security and Exchange Board of India Stock related होता है World Trade Organization सभी जानते ही है Liquified Petroleum Gas होता है LPG जिनके अंदर Brutane और Propane देखने को मिलेगा और ये जब LPG लीक होता है हम लोग smell देखने को मिलता है E-tail Met Captain की वज़े से बहुत ही important है दोस्तों Which one of these Hockey Players won the Arjuna Award 2017 का S.V. Sinel जो की Hockey Player है दोस्तों जिन्होंने Arjuna Award 2017 में मिला था और The Branch which deals with the study of Defense Mechanism Against Discs जिसको हम Immunology कहते हैं दोस्तों अमें अगिनेस्ट डिसीज होता है जो की fight करता है AIDS एक किसम का immunity related है दोस्तों बाकी आप लोग देख सकते हो किस किस के लिए क्या क्या है The longest constitution in the world जो की India का है दोस्तों अलग-अलग देशाओं से लेकर आज की टाइम के अमारे खुद का 13 दिन कम लगा मतलब 3 साल के लिए तो तकरिमन आप कह सकते हो 2 साल, 11 महिना, 12 दिन, 18 दिन लग गया था इसको बनाने में सबसे लिंग्डियस्ट कांस्टूशन है दोस्तों CPU यानि Central Processing Unit होता है Brain of the Computer जिनके अंदर ALU, Control Unit और Memory Unit देखने को मिलेगा Indian Air Force के Sergeant जो बराबर होता है आर्मी में हवलदार है दोस्तों Navy में पिटे आफसर कह सकते हैं National Language of India जो की आज की टाइम पे Hindi है दोस्तों कुल मिला के 22 लैंग्वेज आटवा आर्टिकल के अंदर देख सकते हो 7th parallel जो की separate करता है North और South Vietnam को आपको पता होना जरूरी है What is the name of the mobile application launched under the Digital India Initiative of United Mobile Application for New Age Governance जो की उमंग होता है United Mobile Application for New Age Governance उमंग जो की नया application launch किया गया है for the good governance which is the oldest steel plant जो की आज की टाइम पे टिसको है दोस्तों TADA Institute of Steel and Company अगर पूछा जारूर के लाद सबसे पहला steel plant कह सकते हो और अलग-अलग दुर्गापूर में भी steel plant आप देख सकते हैं तो सबसे पुराना टिसको है दोस्तों आप मुझे comment section में बताएंगे कहां पर है दीपा मालिक फर्स्ट इंडियन उमेन है जिनको पैरालंपिक गेम्स में 2016 में शॉट पॉट में मिडल मिला है दोस्तों सिल्वर मिडल दिया गया है शॉट पॉट में पैरालंपिक यानी उसका कुछ limbs problem है पंडिट हरी प्रसाज चौराशिया जो की फ्लूट बजाता है और तबला जाकिर उससे नला रखा कान वाइलिन आप मुझे comment section में बता सकते हैं जियो सिंक्रोनस आर्बिट इस लोकेटेट है वो दा एक्वेचर अट दे लाचिचूड अप्रक्समेटली एक्वेटर के उपर जियो सिंक्रोनस आर्बिट कितना दूर रहता है देख सकते हो 36,000 किलोमेटर पोल में पास रहता है कौन सा इंस्ट्रुमेंट मेजर करते हैं सोलार रेडियेशन पाइरोमेटर होता है या सोलारीमेटर कह सकते हो बागी फोटोमेटर जोकी लाइट की इंटेंस्टी को फ्रास्ट बाइट जो होता है इस कॉस्ट बाइदा फिजिकल एजेंट के वज़े से आपको फ्रास्ट बाइट यानि ठंडा प्राब्लम हो जाता है दोस्तो फिजिकल एजेंट के वज़े से सादा ए सरहद जोकी डिल्ली और लाहर के बीच में जो रोड है कनेक्ट करता है सादा ए सरहद डिल्ली और लाहर जोकी पाकिस्तान में है कौन सा वाला यहां पर इंपुट डिवाइस है विज्वल डिस्प्ले यूनिट आउटपुट है दोस्तो बाकी कीबोर्ड, मौस, पेंड्राइव इस सब इंपुट डिवाइस है जोके सवाल में नॉट अन इंपुट डिवाइस पूछा गया है फेमास आस्ट्रिलेन फास्ट बोलर ग्लेन मेगरत जिनको हम पीजन के नामे भी जाना जाते हैं यानि कबूतर काफी अच्छा बोलर है दोस्तो अब बात आता है दोस्तो विन्वाज इंडिन नेशनल फ्लाग बिजाइन बदा फ्रीडम फाइटर पिंगाली विंकया जिनको हम अडाप्ट किया गया था 22 जूलाई 1947 को बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तो अगर आपको मेटिरियल चाहिए मेरा किताब अगर आपको चाहिए आप मुझे कर दिया पर्ट वी इसक्रिया नो इस पेपर 3 गो थू अटरू वड़ोडरा वीडर्वी विडियो अवीड गिवन थैंक यू दोस्तो वाव गूद देह आव अग्रेट लाइप जये हैं जये पारत this is sandeep kumar eddy from ingenious competitive training academy